नमस्कार दोस्तों, Kanchan Ki Rasoi में आप सभी का स्वागत है। आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने अपने जीवन में एकदम खुश होंगे। आज मैं अपने रसोई में बनाने वाली हूँ छठ पूजा का प्रसाद, वो भी बिना सांचे के। और आप सभी अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर ले और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन के बटन प्रेस करना ना भूले ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आप सभी के पास नोटिफिकेशन मिले। तो देखिए मैं गेहूं के आटा ले ली हूँ, थोड़ा सा ये मोटा आटा है दरदरा, और इसे देखिए रिफाइंड तेल में मोयन कर लेंगे। आप चाहे तो मोयन के लिए घी भी ले सकते हैं, पर मैं रिफाइंड तेल में ही मोयन करूँगी। तो अच्छी तरीके से मोयन को मिला लेती हूँ इस तरीके से हाथ से। देखिए मोयन अच्छा है कि नहीं इस तरीके से देखिएगा तो देखिए मुट्ठी बंद आ जाएगा, तो समझिए इसमें मोयन अच्छा है। गुड़ को गैस पर बैठाकर इस तरीके से घोल लेंगे और इसे ठंडा होने के बाद ही गूँथेंगे, ज़्यादा गर्म में इसे नहीं गूँथना है। और देखिए मैं छन्नी में छान लेती हूँ ताकि इसमें जो भी कचरा हो निकल जाए। गुड़ को अच्छी तरीके से छन्नी में मैं छान ली हूँ। अब इसे गूँथ लेते हैं, तो इसे ज़्यादा गीला नहीं करना है। तो आप सभी देख सकते हैं आटे को मैं गूँथ ली हूँ, ऐसा ही आटा रहना चाहिए। तो चलिए अब बनाने चलते हैं छठ पूजा का प्रसाद, वो भी बिना सांचे के। तो आप सभी को मैं दिखाऊंगी कई डिजाइन बनाकर बिना सांचे से कैसे बनाया जाता है। तो इस तरीके से छोटा-छोटा लोइया लेकर के और गोल गोल बना लेंगे।
तो आप सभी देख सकते हैं मैं डिज़ाइन बनाई हूँ। तो इस तरीके से डिज़ाइन कैसे बनेगा आप सभी को मैं बताती हूँ। तो देखिए इस तरीके से चाकू से बनाएंगे, बिल्कुल आसानी से, सच्चा नहीं रहेगा तब पर भी आप बिना सांचे के भी बना सकते हैं। तो आप सभी देख सकते हैं चाकू से कितना अच्छा से ये डिज़ाइन बन रहा है। तो ऐसे ही डिज़ाइन को कट कर लेना है। तो देखिए एक डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया। और आप सभी को मैं डिज़ाइन बताती हूँ कैसे बनेगा। तो एक और ये डिज़ाइन है, इसे मैं दिखाती हूँ कि ये डिज़ाइन कैसे बनेगा। तो देखिए दोनों डिज़ाइन कितना अच्छा दिख रहा है, बिना सांचे के ही सांचे जैसा एकदम बनकर तैयार हो गया। तो इसको इस तरीके से दबा लेंगे हाथ से। और देखिए तार वाला छन्नी है और छन्नी के सहायता से ही इस पे डिज़ाइन कट करेंगे। गोल गोल पेड़ा बनाएंगे और फिर इसे हाथ से इस तरीके से दबा लेंगे और इस पर छन्नी के सहायता से देखिए इस तरीके से डिज़ाइन को बना लेंगे। तो आप सभी देख सकते हैं कितना अच्छा आसानी से एकदम डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। छन्नी में थोड़ा सा तेल लगा ले ताकि इसमें चिपके ना। तो देखिए बिल्कुल आसानी से एकदम सच्चा जैसा बनकर तैयार हो गया। तो दो डिज़ाइन आप सभी को मैं दिखा दी और एक और डिज़ाइन आप सभी को दिखाती हूँ कि कैसे बनेगा। तो छन्नी के बाहर से डिज़ाइन मैं बनाई थी और ये छन्नी के अंदर से देखिए मैं डिज़ाइन बनाऊंगी तो थोड़ा सा ये अलग डिज़ाइन बन जाएगा। तो इस तरीके से लेंगे और हल्का दबाएंगे, ज़्यादा नहीं दबाना है। और देखिए डिज़ाइन बनकर तैयार हो गया। तो तीन डिज़ाइन बन करके आप सभी के पास तैयार हो गया है। तो तीन तरीके से आप सभी को मैं बताई बनाने के लिए, और एक तरीका और बताएंगे। तो दो तरीके से छन्नी पर बनकर तैयार हो गया है। और देखिए ये तीन चाकू से मैं बनाकर तैयार की हूँ। और एक छन्नी पर इस तरीके से डिजाइन बनेगा। तो देखिए ये तार है, इस पे रख करके और इस तरीके से और हल्का हाथों से इसे दबाएंगे। तो देखिए इस तरीके से ये डिज़ाइन बनकर तैयार हो गया है। तो आपको जो भी डिज़ाइन पसंद पड़े वैसा बना सकते हैं, आपको जो अच्छा लगे। तो मैं कई तरीके से आप सभी को डिज़ाइन बनाकर दिखाई हूँ। तो देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, एकदम लग रहा है कि सच्चा का बनाया हुआ है।
तो छठ पूजा का प्रसाद सांचे पर छठ पूजा में ही बनाया जाता है। अगर आपको ऐसे बनाना है तो इस तरीके से डिजाइन वाला आप बनाकर खा सकते हैं। और चाकू के सहायता से भी कई डिजाइन मैं बनाई हूँ, इस तरीके से भी आप बना सकते हैं। या तार वाला छन्नी पर भी बना सकते हैं, आपको जैसे डिजाइन पसंद पड़े। और इसे आप सभी क्या कहते हैं, खजूर भी कहा जाता है, खस्ता भी कहा जाता है, छठ पूजा का प्रसाद भी इसे कह सकते हैं। तो आप सभी को ये रेसिपी कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताइएगा। तो सभी देखिए मैं खस्ता को अच्छी तरीके से धीमी आंच पर पका लेती हूँ और इसे ज़्यादा तेज़ आंच पर नहीं पकाना है, नहीं तो ये जल जाएगा। इसे मीडियम आंच पर ही पकाएंगे। तो देखिए मैं पका लेती हूँ। तो आप सभी देख सकते हैं कितना अच्छा खस्ता बनकर तैयार हो गया है। आप इसे खजूर कह सकते हैं या gehun ke aate ka biscuit भी कह सकते हैं या छठ पूजा का प्रसाद कह सकते हैं। आप क्या कहते हैं इसे कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताइएगा। तो सभी खजूर को मैं इसी तरीके से छान लेती हूँ तेल में। तो देखिए कितना अच्छा दिख रहा है और एकदम खस्ता बना हुआ है। छठ पूजा का प्रसाद सांचे पर सिर्फ छठ पूजा में ही बनाया जाता है। अगर खाने को मन है तो इस तरीके से आप सभी डिजाइन वाला खस्ता बनाकर घर पर खा सकते हैं। और ये मेरा वीडियो कैसा लगा आप सभी कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.